यूपी के लखीमपुर खीरी में बना यह अमृत सरोवर देखकर आप शहरों में बने पिकनिक स्पॉट को भूल जाएँगे। यहाँ की खूबसूरती आपको दीवाना बना देगी। इसकी सुंदरता ऐसी है कि यह अमृत सरोवर बड़े-बड़े शहरों में बने पिकनिक स्पॉट को टक्कर दे रहा है। इसे सजाने के लिए सरोवर के किनारे कई तरह के पौधे लगाए गए हैं। आम जनमानस की सुविधाओं का भी यहाँ पर खास ख्याल रखा गया है। लोगों के बैठने के लिए बेंच और टहलने के लिए पाथवे का निर्माण कराया गया है। यही नहीं, बच्चों के लिए कई तरह के झूले और सरोवर में बोटिंग की भी सुविधा उपलब्ध कराई गई है। इसी के साथ यहाँ पर आने वाले लोग रेस्तरां में स्वादिष्ट व्यंजनों का लुत्फ भी ले सकेंगे। इस रेस्टोरेंट में बैठकर आप खाने के साथ अमृत सरोवर का भी पूरा दृश्य देख सकते हैं। इसी के साथ इस परिसर में सुलभ शौचालय का भी निर्माण कराया गया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं जनपद लखीमपुर खीरी के मोहम्मदाबाद में जिला पंचायत द्वारा बनाए गए अमृत सरोवर की। इस अमृत सरोवर को मॉडल अमृत सरोवर के रूप में प्रस्तुत किया गया है। यह अमृत सरोवर 9 हेक्टेयर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। अमृत सरोवर की देखरेख के लिए यहाँ गार्ड, चौकीदार और माली की तैनाती भी की गई है। अमृत सरोवर का नजारा देखने के लिए लोग सुबह 10 बजे से सायं 5 बजे तक पहुँच सकते हैं। अमृत सरोवर के उचित रखरखाव के लिए 5 रुपये प्रवेश शुल्क रखा गया है। अमृत सरोवर का उद्घाटन सदर विधायक योगेश वर्मा, जिला सहकारी बैंक के अध्यक्ष विनीत मनार और जिला पंचायत अध्यक्ष प्रतिनिधि नरेंद्र सिंह की मौजूदगी में विद्यार्थियों ने फीता काट कर किया। जिला पंचायत कुल 5 अमृत सरोवर का निर्माण कराएगा। मॉडल अमृत सरोवर के रूप में विकसित किए गए इस अमृत सरोवर की खूबियां गिनाते हुए जिला पंचायत अध्यक्ष प्रतिनिधि नरेंद्र सिंह ने eye india को बताया।
चैनल के माध्यम से।
उत्तर प्रदेश सरकार और भारत सरकार ने हर जिला पंचायत को पाँच अमृत सरोवर बनाने के लिए, विकसित करने के लिए निर्देश दिए थे। उसके क्रम में लखीमपुर जिला पंचायत ने भी पाँच अमृत सरोवरों का चयन किया, जिसमें इस अमृत सरोवर को मॉडल अमृत सरोवर के रूप में बनाया गया है। ये नौ हेक्टेयर के आसपास जमीन हमको आवंटित हुई, अनुरक्षण में दी गई जिला पंचायत को, जिसको हम लोगों ने विकसित किया है, जिसमें बच्चों के खेलने के लिए झूले, नौकायन के लिए बोट और चारों तरफ वॉकिंग ट्रैक, सुंदर पेड़ पौधे और खाने पीने के लिए, खाद्य पदार्थ के लिए रेस्ट एरिया, फूड कोर्ट इत्यादि बनाया गया है। और इसको सदैव व्यवस्थित और संचालित करने के लिए इस तरह का अनुबंध किया गया है कि इसमें गार्ड, चौकीदार, माली, साफ सफाई के लिए स्वीपर, शौचालय स्वच्छ सुंदर रखने के लिए और सारी चीज़ें व्यवस्थित करने के लिए पूरी टीम यहाँ काम करेगी, जिसका मॉनिटर जिला पंचायत सदैव करेगा। स्वच्छ पानी, आरओ वाटर, सारी चीज़ें उपलब्ध रहेंगी और इस तरह से इसका विकास किया गया है कि लखीमपुर जनपद के नागरिकों को यहाँ आके सुकून और अच्छा महसूस हो। ट्रैक और पार्क को खुलने के लिए सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक का समय निर्धारित किया गया है और उसके बाद में शाम होने के बाद में रेस्ट एरिया और फूड कोर्ट संचालित रहेगा।
ये व्यवस्था अभी यहाँ इसके संचालन के संबंध में की गई है। इसके बाद में भविष्य में कोई भी सुविधाएं, कोई भी सुझाव, कोई भी ऐसी अपेक्षाएं होंगी जो जनता के लिए आवश्यक हैं, उनको भी संचालित करने के लिए, उनको भी व्यवस्थित करने के लिए जिला पंचायत अपनी भूमिका अदा करेगी और इस पार्क को व्यवस्थित और अच्छे तरीके से संचालित करने की कोशिश करेगी। बोटिंग के लिए शुल्क रहेगा, पार्क के मेंटेनेंस के लिए, और दूसरी चीजें हैं कि पार्क को हमेशा के लिए सुरक्षित और साफ सुथरा बनाए रखने के लिए पच्चीस रुपये बोट का शुल्क रखा गया है। लाइफ सेवर जो व्यक्ति हैं, लोग हैं, वो रहेंगे, वो संचालित कराएंगे और जैकेट वगैरह उपलब्ध कराई जाएंगी, जिससे कि कोई किसी तरीके का खतरा न होने पाए। हम लोग चैनल के माध्यम से यह संदेश देना चाहते हैं कि भारत सरकार, प्रदेश सरकार की जो सोच है, जो योजना है अमृत सरोवर के विषय में, हम सभी लोग मिल के ऐसे अमृत सरोवरों का चयन करें जिसमें जल संचयन के साथ में ग्रामीण पर्यटन को भी बढ़ावा मिल सके और ऐसी अपेक्षा जो भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार की है उसको हम लोग पूर्ण कर सकें और नागरिकों को अच्छी सुविधा उपलब्ध करा सकें।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.